एक वर्ष में होते हैं 365 दिन। 365 दिनों में होते हैं कुछ विशेष दिन, जैसे होली, दिवाली। इन विशेष दिनों में नक्षत्रों की होती है अति उत्तम स्थिति। इस अलौकिक समय में विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए विशेष मुहूर्त में किया जाता है कवच का निर्माण। ये कवच हर तरह के बुरे प्रभाव से तो हमारी रक्षा करते ही हैं, साथ ही जिस विशेष कामना के लिए हम इन्हें धारण करते हैं उसे पूरा करने का मार्ग प्रशस्त करते हैं। ये कवच केवल उनके लिए निर्मित किया जाता है जो मनुष्य समय ना होने के कारण प्रतिदिन पूजा पाठ नहीं कर पाते और दुख भोगते रहते हैं। कवच के निर्माण का समय बहुत सीमित होता है, इसलिए कवच का निर्माण भी बहुत कम संख्या में हो पाता है। यदि आपकी भी कोई ऐसी मनोकामना है, यदि आप कवच को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमें संपर्क करें।
नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल khel grahon ka में। आज हम बात कर रहे हैं एक विदेश में बैठे हुए जातक की। उसका प्रश्न है, मुझे ग्रीन कार्ड कब मिलेगा? मतलब वो आज की तारीख में अमेरिका में ही रह रहे हैं, वहाँ वो काफ़ी वर्षों से हैं, उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी अर्थात मकान भी खरीद लिया है, लेकिन एक मूलभूत प्रश्न है कि वहाँ पर p.r. अर्थात परमानेंट रेजिडेंशियलशिप, जिसका मतलब ग्रीन कार्ड से है, वो उनको कब मिलेगा? तो उन्होंने जो डेट ऑफ बर्थ, अपना टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ अर्थात कुंडली की जो डिटेल भेजी है, जो कंसल्टेंसी के लिए जो रिक्वायरमेंट है अर्थात जो भी डिटेल्स चाहिए वो उन्होंने भेजी है। अमेरिका से ही ये कुंडली हमारे पास में आई है और उनका जो प्रश्न है उसके लिए हम समस्या समाधान में विश्लेषण कर रहे हैं। कुंडली का जो भी विवेचन है वो हम इस प्रश्न के माध्यम से कर रहे हैं। वास्तव में पूर्व काल में मनुष्य बहुत भोला भाला और नेक चाल चलन वाला एक सज्जन पुरुष था। उसकी आवश्यकताएं सीमित थी, परंतु विज्ञान की समृद्धि के साथ साथ मनुष्य की आवश्यकताएं भी अनंत होती गई। मानव स्वभाव के अनुसार प्रत्येक मनुष्य की चाह होती है वह जीवन में अधिक से अधिक सुख पाए। अन्य देश प्रमुखतया वेस्टर्न कंट्रीज शुरू से ही समृद्धिशाली रही है, वहाँ जीवन की सुख सुविधाएं भरपूर है। इन्हीं सुख सुविधाओं और भौतिक ऐशो आराम को जुटाने के लिए आज विदेश गमन, विदेश यात्रा या विदेश में निवास करना सुख समृद्धि का प्रतीक बन गया है।
आज लगभग प्रत्येक व्यक्ति चाहता है वह विदेश में जाकर के पैसा कमाए और अपना तथा अपने परिवार का जीवन खुशियों से भर दे। जो जो भी मूलभूत सुख सुविधाएं हैं वह सब वो अपने परिवार वालों को दे। ऐसा हमें प्रत्यक्ष अनुभव है कि जब भी कोई व्यक्ति अपनी जन्म कुंडली में दिखाता है तो ये पूछना नहीं भूलता कि क्या मेरी कुंडली में विदेश यात्रा का योग है। एक आम आदमी जो गांव में रहता है या एक सिंपल सी नौकरी करता है, गवर्नमेंट की नौकरी करता है, वो सोच भी नहीं सकता कि मैं कभी विदेश भी जाऊंगा, घूमने भी जाऊंगा या विदेश की धरती पर कदम भी रखूंगा, चाहे वो इंडिया के सबसे पास में दुबई ही क्यों ना हो। हर व्यक्ति की सामर्थ्य इतनी नहीं होती है, लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज में जाना और वहाँ पे रखना, वहाँ पे रहना बहुत बड़ी बात है। वास्तव में विदेश यात्रा आज अधिकांश जनों की प्रबल चाह बन गई है। पूर्व काल में विदेश गमन संबंधी जिन ज्योतिषी योगों को दुर्भाग्य समझा जाता था, वर्तमान की अतिभोगी सभ्यता ने उन्हें सुयोग कहा जाता है। अर्थात आप रुपया पैसा कमाने के लिए देश से बाहर जाते थे, परदेश जाते थे, वो अच्छा नहीं समझा जाता था। लोग समझते थे क्या पता है ये वापस आएगा या नहीं आएगा। यात्राओं में इतनी जो दुर्गम पहाड़ बोल सकते हैं, दुर्गम यात्राएं होती है, ऊंट पे जाना पड़ता था, बैलगाड़ी पे जाना पड़ता था, समुद्री यात्राएं होती थी, आज जैसी सुख सुविधा नहीं थी। तो उस समय उसको दुर्भाग्य कहा जाता था कि व्यक्ति की किस्मत कैसी है कि उसको बाहर जाना पड़ रहा है पैसा कमाने के लिए, लेकिन आज स्थिति बदल गई है। इस व्यक्ति का जो हमारे पास कुंडली आई है उसका कुंभ लग्न है और धनु राशि है। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र के फोर्थ चरण में इनका जन्म हुआ है। सेकेंड नवंबर 2014 को इन्हें शनि की साढ़े साती स्टार्ट हुई और शनि की साढ़े साती स्टार्ट होने से ठीक पहले जो सबसे अच्छा समय था उसमें ये अब्रॉड जा चुके थे, अमेरिका जा चुके थे सर्विस के लिए। अर्थात राहु की दशा 26 जनवरी 2013 को लगी और 15 नवंबर 2011 से 2 नवंबर 2014 तक राशि से 11वां शनि था। ठीक शनि की साढ़े साती से पहले तब बहुत ही शुभ समय काल में विदेश चले गए थे। बहुत बड़ी कंपनी से इन्होंने अपना कैरियर स्टार्ट किया। कालसर्प योग की अशुभ स्थिति को यदि साइड में कर दिया जाए तो यह कुंडली बहुत ही शानदार है। ज्योतिष के पांच विशेष योग हैं जिन्हें पंच महापुरुष योग बोला जाता है, उसमें से एक रुचक महापुरुष नामक योग इस कुंडली में विद्यमान है। लग्न में सूर्य और बृहस्पति दोनों की युति धनी व साहसी बनाती है। लग्न में बृहस्पति 100 दोषों का नाश करने वाली स्थिति को बोला जाता है। अर्थात लग्न में अर्थात फर्स्ट हाउस में बृहस्पति हो और कुंडली में कितने ही खराब दोष हो, कुंडली में कितने ही कुयोग हो, फिर भी ये एक ही स्थिति बहुत ही बलवान बोली जाती है। ठीक, सेकंड हाउस में द्वितीय भाव में भाग्येश होकर के शुक्र उच्च राशि का है और वहीं पंचमेश और अष्टमेश बुध नीच राशि का है। इसे विपरीत राजयोग कहा जाता है। सेकंड हाउस में बुध और शुक्र की युति होने पर व्यक्ति बहुत शास्त्रों का ज्ञाता, इंटेलेक्चुअल, ज्योतिषी या ज्योतिष का ज्ञान रखने वाला, स्पिरिचुअल साइंस में इंटरेस्ट रखने वाला, बहुत ही लॉजिकल, बहुत ही धनी, संपत्तिवान और सुंदरता का पुजारी होता है।
जो भी वस्तु खरीदेगा वो फर्स्ट क्लास अर्थात ए क्लास ही खरीदेगा, ब्रांडेड ही खरीदेगा। इसी योग के कारण इन्होंने अभी अमेरिका में अपना मकान खरीदा है। टेंथ हाउस में, दसम भाव में मंगल या शनि कोई भी हो, उस स्थिति को कुलदीपक योग कहा जाता है। लेकिन शनि और मंगल की युति यहां पर भी अंगारक योग का निर्माण कर रही है। अब जो इनका मेन प्रश्न है कि इनको ग्रीन कार्ड कब मिलेगा, बहुत वर्ष हो गए अभी तक मिला नहीं है। कोई पेपर या अमेरिकन गवर्नमेंट की तरफ से कोई इंक्वायरी भी पेंडिंग नहीं है। इनकी कुंडली में विदेश यात्रा, विदेश में निवास से संबंधित अनेक योग मौजूद हैं। हर दर्शक की जिज्ञासा रहती है कि मैं भी विदेश जाऊं या अपने बच्चों को बाहर भेजूं, चाहे पढ़ने के लिए चाहे जॉब के लिए। तो विदेश यात्रा के योग इस लग्न के लिए कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहले कि हर लग्न के लिए विदेश यात्रा संबंधित या विदेश में रहने के लिए अलग-अलग योग होंगे। तो जब आप YouTube की मेरी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पहले से ही आपका लग्न और विदेश यात्रा के एपिसोड हैं, उन्हें आप देखिए। आपका जो लग्न है उससे संबंधित आप वो एपिसोड देख करके अपनी कुंडली के योगों का पता लगा सकते हैं कि आपकी कुंडली में विदेश यात्रा के कौन से योग मौजूद हैं। हम बात कर रहे हैं कुंभ लग्न की, अर्थात हमारे सामने जो समस्या समाधान के लिए कुंडली है वो कुंभ लग्न की कुंडली है। इस कुंडली से ही इसको कौन सी दशा चल रही है, क्या सिचुएशन है, उससे ही हम बात कर रहे हैं। तो कुंभ लग्न के लिए कारक ग्रह शुक्र और शनि होते हैं और अकारक ग्रह सूर्य, चंद्रमा, मंगल और बृहस्पति होते हैं। तो कारक ग्रह से युति करने पर लाभदायक परिणाम मिलते हैं, अर्थात सिचुएशन यदि कॉम्बिनेशन अच्छा हो, लाभदायक योगों का जो कॉम्बिनेशन है वो जो आपकी कुंडली में कारक जो ग्रह होंगे वो कारक ग्रह कौन से हो सकते हैं, या तो केंद्र के अधिपति हो सकते हैं या त्रिकोण के अधिपति हो सकते हैं। आपस में जब भी उनकी युति होगी, कॉम्बिनेशन होता है, दृष्टि संबंध होता है, जब बहुत अच्छा योग माना जाता है। ज्योतिष द्वारा कुंभ लग्न में विदेश यात्रा का कारक ग्रह थर्ड हाउस और टेंथ हाउस का मालिक मंगल, सिक्स्थ हाउस का मालिक चंद्रमा, फर्स्ट हाउस और ट्वेल्थ हाउस का मालिक शनि, एट्थ हाउस का मालिक बुध और नाइन्थ हाउस का मालिक शुक्र को माना गया है। कन्या राशि का अष्टम भाव में आने का अर्थ अर्थात फिफ्थ हाउस का लॉर्ड और एट्थ हाउस का लॉर्ड बुध है, वो कुंडली में पंचमेश और अष्टमेश होना यही अष्टम भाव का अधिपति। यदि जन्म कुंडली में बुध निर्मल अर्थात निर्बल हो अर्थात कमजोर हो, पाप प्रभाव में हो, तो विवाह नहीं होता है या विवाह टिकता नहीं है। जातक शीघ्र ही अपना घर छोड़ करके बाहर चला जाता है। इस व्यक्ति को भी स्टडी पूरी होते ही, ग्रेजुएशन पूरी होते ही विदेश का रास्ता मिल गया। इनका एक विवाह भी हुआ, लेकिन वह लड़की सिर्फ अमेरिका जाना चाहती थी, वहाँ के वीज़ा मिलने के लिए उसने शादी की, अमेरिका में रहने का अवसर मिल जाएगा इस उद्देश्य के कारण विवाह बंधन में बंधी। लेकिन ज्यों ही विवाह हुआ वो फर्स्ट टाइम अमेरिका गई, उसने लड़के को परेशान करना स्टार्ट कर दिया और जल्द ही आखिरकार परेशान होकर के एक ही सिचुएशन आती है, एक साथ में नहीं रहना तो तलाक ले लेंगे।
आज वह कन्या वापस अमेरिका में रह रही है, वहाँ पढ़ भी रही है और जॉब भी कर रही है। जो उसका उद्देश्य था वो उद्देश्य इस लड़के को मोहरा बना करके उसने पा लिया। अब उसकी लड़की की हमारे पास कुंडली नहीं है, इसलिए हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम इस जातक की बात कर रहे हैं कि इसकी कुंडली में योग है कि शादी होगी, लेट होगी या फिर टिकेगी नहीं, वो वो योग इनकी कुंडली में घटित हो चुका है। द्वादश या टेंथ हाउस का स्वामी ग्रह मंगल और शनि की दशा, अंतर्दशा विदेश यात्रा का कारक होती है। राहु तो विदेश रूप से विदेश यात्राएं, विदेश प्रवास, विदेश में स्थायी निवास के लिए जाना जाता है। कुंभ लग्न में टेंथ हाउस में सप्तमे सूर्य और थर्ड हाउस और टेंथ हाउस मंगल की स्थिति की युति हो तो विदेश यात्रा के योग बनते हैं। इस कुंडली में थर्ड हाउस का मालिक और टेंथ हाउस का मालिक मंगल है, जो कि कुंडली में टेंथ हाउस में है। तो इस कुंडली में भी दसम भाव में मंगल विराजमान है, जो कि यह योग को घटित करता है। लग्नेश तथा सप्तमेश जन्म कुंडली के किसी भी भाव में साथ साथ हो अथवा उनमें दृष्टि संबंध हो तो विदेश यात्रा का योग बनता है। इस कुंडली में भी लग्नेश शनि और सप्तमेश सूर्य का दृष्टि संबंध है। भाग्य भाव का स्वामी अर्थात नाइन्थ हाउस का लॉर्ड अपने घर में, अपनी राशि में या अपनी उच्च राशि में बलवान होकर के सुखेश से संबंधित हो तो विदेश यात्रा का योग बनता है। इस कुंडली में भाग्य भाव का स्वामी शुक्र है, जो कि फोर्थ हाउस का लॉर्ड भी है और कुंडली में उच्च राशि में भी स्थित है और सेकंड हाउस में स्थित है उच्च राशि का होकर के। तो जो योग यहाँ पर है वो इनकी कुंडली में घटित है। रोग भाव अर्थात सिक्स्थ हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस में कहीं पर भी शनि हो अथवा शनि की दृष्टि इन भावों पर हो तो विदेश यात्रा होती है, विदेश गमन होता है। शनि की तीसरी दृष्टि इस कुंडली में ट्वेल्थ हाउस पर है, शनि कुंडली में टेंथ हाउस पर है और इसकी तीसरी दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर है, अर्थात यहाँ पर यह योग भी घटित होता है। अब हमने सारे विश्लेषण कर दिया, सारा कुछ एनालाइज कर दिया, लेकिन मेन जो क्वेश्चन है ग्रीन कार्ड कब मिलेगा अर्थात p.r. कब मिलेगा, जो मुख्य प्रश्न है, अब उसका हम विश्लेषण करने का प्रयास करते हैं कि सुख तथा द्वादश भाव अर्थात फोर्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड यदि केंद्र स्थान में, खास तौर पर फोर्थ हाउस में या टेंथ हाउस में कर्म भाव में हो तो जातक विदेश में स्थायी नागरिकता प्राप्त कर लेता है। भाग्य स्थान या थर्ड हाउस में बैठा हुआ राहु जातक को विदेश में स्थायी निवास दिलवाता है। वर्तमान में राहु में शनि की अंतर्दशा और शुक्र की शुक्र की प्रत्यंतर दशा चल रही है। जो ही मंगल की प्रत्यंतर दशा आरंभ हो जाएगी, इन्हें ग्रीन कार्ड मिलना निश्चित है, क्योंकि राहु शनि के समान फल करेगा और द्वादश भाव शनि स्वयं द्वादश भाव का स्वामी है एवं मंगल थर्ड हाउस का लॉर्ड है। इन दशा अंतर्दशाओं से इस जातक को ग्रीन कार्ड प्राप्त होना तय है, निश्चित है।
इस उपलब्धि में अर्थात ग्रीन कार्ड मिलने में, p.r. मिलने में बृहस्पति भी 5 नवंबर को धनु राशि में आकर के सहयोग प्रदान करेगा, क्योंकि बृहस्पति स्वयं की राशि में आ जाएंगे और इस जातक की राशि भी धनु ही है। तो इस समय जो बृहस्पति चल रहे हैं वो अपनी राशि से या इनकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में चल रहे हैं, राशि से द्वादश भाव में इस समय बृहस्पति चल रहे हैं, जो 5 नवंबर को चेंज हो जाएंगे, इलेवेंथ हाउस में आ जाएंगे। और जैसा कि आपने कितने ही एपिसोड में सुना है कि आपकी जन्म कुंडली के इलेवेंथ हाउस में या आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में जब भी कोई ग्रह विचरण करेगा सबसे ज़्यादा बलवान हो जाएगा, सबसे ज़्यादा अच्छा फल देगा। तो विदेश प्रवास से संबंधित इस बाधा निवारण के लिए सबसे पहले जो उपाय करना चाहिए, जो हमने उपाय इनको लिख करके ईमेल भेज चुके हैं, तो आपको भाग्यवती रत्न लॉकेट जिसमें लग्न अर्थात फर्स्ट हाउस, पंचम भाव अर्थात फिफ्थ हाउस और भाग्य भाव अर्थात नाइन्थ हाउस, जो भी आपकी जन्म कुंडली के ट्रायंगल्स है, फर्स्ट, फिफ्थ और नाइन्थ ट्रायंगल से सबसे ज़्यादा बलवान जो भाव है वो यही भाव है। इनको हमेशा बलवान करना चाहिए, इनको हमेशा स्ट्रेंथ देनी चाहिए, क्योंकि फर्स्ट का मतलब है आपका जीवन, फिफ्थ का मतलब है आपकी एजुकेशन, आपकी बुद्धि, आपका संतान, आपका जो भी रोजगार है, जो डे टू डे की इनकम है उससे, और नाइन्थ हाउस का मतलब भाग्य, नाइन्थ हाउस का मतलब सपोर्ट, नाइन्थ हाउस का मतलब लक। जब इन तीनों को ही मजबूत कर लेंगे तो आपकी जिन आपके जीवन में सक्सेस आएगी, स्मूथनेस आएगी और आप जो भी एफर्ट करेंगे, जो भी योजनाएं बनाएंगे, जो भी प्लानिंग करेंगे, वो सक्सेस होने का रास्ता खुलेगा। तो ऐसी स्थिति में आपने नीलम, पन्ना और हीरा, रत्न या उपरत्न, प्रीसियस या सेमी प्रीसियस स्टोन का एक साथ में पेंडल बना करके पहन सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि हम तीन तीन अंगूठियां पहने, हम एक साथ में लॉकेट बना करके गले में पहन सकते हैं, बाजू पर बांध सकते हैं। और जो भी सेलिब्रिटीज़ है, जो भी फिल्म लाइन में है, जो भी बॉलीवुड में है या कोई और भी और भी फिल्म लाइन में, वो सब के सब कमर में बांध करके इन रत्नों का, इन जो योग है, चाहे यंत्र है, चाहे कवच है, कुछ भी है, उनका फायदा उठाते हैं। विदेश से संबंधित समस्याओं के लिए हनुमान जी की पूजा आराधना बहुत ही शानदार फल देती है। आपको नित्य बजरंग बाण या श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना शुभ रहेगा। आपको शनि की साढ़े साती से संबंधित शनि के दान जाप उपाय नियमित करने चाहिए। जहां तक संभव हो ब्लैक कलर का ड्रेसअप करने से बचना चाहिए। आपको शनि की साढ़े साती दोष निवारण के लिए शनि की साढ़े साती दोष निवारण कवच, साथ में राम रक्षा यंत्र, साथ में विचित्र वीर हनुमान कवच, इन तीनों का एक साथ में कंबाइंड पेंडल बना करके पहनना चाहिए। जो आपकी कुंडली में वीज़ा के लिए, p.r. के लिए, ग्रीन कार्ड के लिए प्रॉब्लम्स है, ये उनका समाधान है। जितना कुछ आपसे हो सकता है पूजा पाठ अमेरिका में रहते हुए उतना आप करें।
कम से कम कोई रत्न पहनना है या पेंडल पहनना है वो तो आराम से हर व्यक्ति कर सकता है। हमारा ये विश्लेषण आपको कितना पसंद आया, अपने विचार और अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में डालना ना भूलें। आप और कौन से विषय पर, कौन से सब्जेक्ट पर एपिसोड चाहते हैं, ये जानना चाहते हैं, विश्लेषण चाहते हैं, या आपके जीवन में क्या समस्याएं हैं ताकि उनका समाधान आपको बतलाया जा सके। आपके जीवन में कोई समस्याएं ना आए, आप जो भी प्रयास करें उसमें हमेशा आपको सफलता मिले, ऐसी शुभकामनाओं के साथ में इस एपिसोड को हम यहीं समाप्त कर रहे हैं। स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, अपना अपने परिवार का पूरा पूरा ख्याल रखें। नमस्कार।